वोटिंग लाइंस हो चुकी है बंद। जी हाँ, आप सबने वोट जितना करना था कर लिया। अब फाइनल रिजल्ट निकल के सामने आ चुका है, कौन कितने नंबर पे रहा है, Double Eviction किसका होने जा रहा है, आज सलमान खान शूट करने वाले हैं। चलिए सब सवालों के जवाब लेकर आपके पास आ चुका हूं और मैं आपको बताता हूं कौन कितने नंबर पे रहा है और जब एंड हुआ, जब वोटिंग लाइन क्लोज हुई, नंबर वन पे कौन था और सबसे कम कौन था। जी हाँ, चलिए मैं आपको पूरी अपडेट बताता हूं। देखो गाइज, मैं आपको एक और चीज बता दूं, अगर आप चाहते हो कि आपको सबसे पहले अपडेट मिले तो आज Double Eviction हो सकता है। जी हाँ, सलमान खान किन्हीं दो को आज बाहर करेंगे। तो सबसे पहले अगर आपको नाम जानने हैं तो ये रहा हमारा Instagram, वहां पर मैं स्टोरी लगाकर बता दूंगा कि किन दो को सलमान खान ने एलिमिनेट किया है, यानी घर से बेघर किया है। तो ये रहा हमारा Instagram, अभी के अभी फॉलो कर ले। सबसे पहले मैं आपको यहां पर स्टोरी लगाकर अपडेट बताने वाला हूं, तो आज तैयार रहिएगा, शाम तक अपडेट आने वाली है। नंबर सात से शुरू करेंगे। इस वक्त आपको पता है सात लोग नॉमिनेटेड थे, तो नंबर सात पे यहां पर एलिस कोशिश, बहुत कोशिश की उसके फैंस ने उसको ऊपर ले जाने की, लेकिन जैसे वोटिंग लाइन एंड होती है तो यहां पर भैया एलिस है सबसे कम वोट, वोट पाने वाली कंटेस्टेंट बन जाती है। जी हाँ, इन सातों में जिसे सबसे कम वोट मिले हैं वो है एलिस कौशिक, जो कि आज हंड्रेड परसेंट घर जाते हुए नजर आ रही है। कल रात आपने देखा दिग्विजय, और दिग्विजय ने ही शायद ये चीज रखी थी सामने कि वो अनवांटेड है, और बात भी सही है। अगर ये चाहते तो उसको भैया जो जेल वाला टास्क हो रहा था उसमें रख सकते थे, मतलब टाइम कोड का, एटलीस्ट ना जीतती तो बोलती तो सही, कम से कम, कम से कम दिखती तो सही ना। तो ये चीज़ है कहीं ना कहीं रात दिग्विजय भी बोलते नजर आ रहे थे कि ये इनके लिए अनवांटेड है, खुद चली गई, जो भैया नॉमिनेटेड है उसको भैया बाहर रखा हुआ था जेल से। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं एलिस के लिए खतरनाक हुई है, और एलिस है वो कुछ नहीं बोली है इस हफ्ते, जिसके चलते रात भी वो कुछ बोलती हुई नजर नहीं आ रही थी और वो घर जाती हुई दिखाई दे रही है। नंबर छह की बात करें तो कशिश, कशिश के लिए एक मौका आया है। हालांकि दिग्विजय के लिए इससे बड़ी आप कह सकते हैं कि मनहूस चीज क्या हो सकती है कि उसकी पावर उस पर यूज की जा रही है ना। मेकर्स भैया रजत और दिग्विजय के साथ इतना गलत कर रहे हैं कि उनकी पावर उन पर यूज कर रहे हैं। बताओ, वो सोच रहा है भाई इससे अच्छा ना बनता टाइम कोड तो सही था, क्योंकि मुझे फंसा दिया, कशिश को अब बचाऊंगा तब भी दिक्कत है, ना बचाऊंगा तब भी दिक्कत है। तो यहां पर देखो कशिश को सेव करने का उसके पास एक मौका मिलता है। मेरे हिसाब से वो अट्ठानवे परसेंट सेफ उसे करने वाला है। बाकी जो भी अपडेट आएगी मैं जरूर बताऊंगा, लेकिन अगर कशिश सेफ होती है तो एलिस पक्का जाने वाली है। फिर दूसरा विक्षण किसका होगा वो भी चलिए बात करते हैं। नंबर पांच की बात करें तो चाहत पांडे, जी हाँ चाहत पांडे नंबर पांच पे है। आ, कहीं ना कहीं चाहत को एंड हुआ, फिर उसके बाद देखा तो भैया वोट उसको बहुत कम मिले हैं, जिसके चलते चाहत ऊपर नहीं जा पाई। चाहत को जहाँ से थोड़ा बहुत सीखना चाहिए, उसे अपना गेम सुधारना चाहिए, क्योंकि वो सिर्फ थोड़ा बहुत बोलती है जब लड़ाई झगड़े होते, वरना वो गेम में कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखाती है। यहाँ पर उसका इन्वॉल्वमेंट रहना चाहिए कि मुझे टाइम गॉड बनना है या फिर वो चीज़ें उसको रखनी चाहिए, गेम के लिए आगे बढ़ना चाहिए उसे मेरे हिसाब से। अविनाश नंबर चार पे है और अविनाश भी चलो गेम के लिए रहता है, वो भी टाइम गॉड के लिए लड़ा तो वो ठीक ठाक कर रहा है, इसलिए उसे बीच में ही वोट मिल रहे हैं, ना ज़्यादा मिल रहे ना कम मिल रहे हैं, तो बीच में वो बना हुआ है। नंबर चार पे अविनाश मिश्रा रहा था जो कि अच्छे खासे वोट ले रहा था। नंबर तीन की बात करें तो करणवीर मेहरा नंबर तीन पर ही रह जाता है। जी हाँ, रात उसने रजत दलाल के साथ ऐसी ऐसी उसे बातें बोली कि भैया मेरा पिछला का, जो बैकग्राउंड है वो ऐसा है वैसा है ऐसा है। वो कहीं ना कहीं रजत को डराना चाहता था, रजत के सामने अपनी धाक है वो छोड़ना चाहता था कि भाई मुझे आम मत समझना, मैं भी बहुत बड़ा इंसान हूँ जो ऐसे बार बार कहीं ना कहीं पुलिस के साथ कनेक्ट है, पॉलिटिकल पार्टी के साथ कनेक्ट कनेक्शन है मेरे। करणवीर ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि भाई मेरे से पंगा मत लेना, लेकिन करणवीर है नंबर तीन पे ही रहा है। सोचा जा रहा था टाइम गॉड का टास्क होगा तो वो शायद ऊपर आएगा, लेकिन नहीं आ पाया। नंबर दो की बात करें तो जी हाँ, टाइम गॉड बन चुका है ये बंदा, लेकिन भैया पावर ऐसी दी गई कि भैया उसको फंसाया गया, तो फिर काहे का टाइम गॉड बना रहे हो। हाँ, पहले जो पावर दी जाती थी जैसे अविनाश को कि भैया वो पूरा का पूरा, सॉरी अविनाश नहीं विवियन, जैसे वो पूरा का पूरा कंट्रोल कर पा रहा था ना, वैसे उसको पावर दी गई थी। लेकिन दिग्विजय को भाई साहब उसी को ही फंसाने के लिए पावर दी गई, जिससे फैंस है वो नाखुश नजर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर दिग्विजय कशिश को बचाते हैं तो रजत दलाल के साथ उसकी दिक्कतें हो जाएगी, अविनाश के साथ दिक्कतें हो जाएगी, क्योंकि एलिस जाएगी सीधा सीधा, तो रजत दलाल कहीं ना कहीं यहाँ पर उसके साथ दुश्मनी हो सकती है। तो यही रीज़न है मेकर्स ने उसको फंसाया है। और यहाँ पर कशिश को बचाता है तो कशिश भी थोड़ा बहुत सॉफ्ट कॉर्नर देखेगी और लव स्टोरी शुरू हो सकती है, कुछ यही रीज़न है। नंबर वन की बात करें, जी हाँ, इस बंदे ने स्टार्टिंग से लेकर जैसे वोटिंग लाइन बंद होती है एंड तक अपनी धाक जमाई रखी। जी हाँ, नंबर वन पे ही ये बंदा रहा, कोई भी इसको नीचे नहीं ले जा सका, ना करणवीर, ना दिग्विजय, ना अविनाश, ना चाहत। जी हाँ, ये बंदा है विवियन डीसेना, नंबर वन पे रहा है। जैसे ही वोटिंग लाइन बंद होती है तो यहाँ पर बिल्कुल सेफ है। और नंबर वन पे विवियन, नंबर टू पे दिग्विजय। विवियन बहुत अच्छा गेम खेल रहा है यार, मजा आ रहा है विवियन का ये गेम देखकर। और आज वो दिग्विजय के साथ वो चीज़ें शुरू करेगा कि भाई मैं बदला लेना अच्छे से जानता हूँ, तुमने भी जब मैं टाइम गॉड था कोई काम नहीं किया, मैं भी कोई काम नहीं करूंगा। और दिग्विजय इसी चीज़ पर खाना ना देने की बातें करता हुआ नजर आ रहा था। वो चीज़ें मुझे नहीं लगता दिग्विजय ज़्यादा उससे कहीं ना कहीं छेड़ पाएगा, उस, उसके साथ ज़्यादा बहस कर पाएगा। एक हद होगी वो करेगा, बाद में बैठ जाएगा, अरे यार ना करे तो ना करे काम, मुझे क्या लेना ना। तो यहाँ पर विवियन डीसेना है वो नंबर वन पे है, नंबर दो पे दिग्विजय है, नंबर थ्री पे करणवीर है, नंबर चार पे अविनाश है, नंबर पांच पे चाहत, नंबर सिक्स पे कशिश, नंबर सेवन पे एलिस। एलिस जाती हुई दिख रही है, लेकिन दूसरा एविक्शन किसका होगा? अगर कशिश बचती है तो चाहत के कहीं ना कहीं उस पर खतरा है बढ़ जाएगा। क्या चाहत का एविक्शन होगा या फिर कहीं ऐसा तो नहीं है कि कशिश को बचाकर किसी एक को नॉमिनेट करना? भाई साहब अगर ऐसा है तो दिग्विजय दिग्विजय के लिए बड़ी मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी। भाई वो किसको नॉमिनेट करेंगे? हो सकता है वो बग्गा जी को फंसा ले, हो सकता है यहाँ पर किसी और को फंसा ले। फिलहाल गाइज आप क्या बोलोगे लिख डालिए कमेंट बॉक्स में। इसके साथ गाइज आप हमें फॉलो कर लें, इंस्टा पे मैं आपको नाम बता दूंगा। मिलते हैं कुछ।